पाटन निवासी 35 वर्षिय युवक की मौत हो गई है मरीज युवक में ब्लैक फंगस के लक्षाओं निले थे युवक का एक नीजी अस्पताल में इलाज चल रहा था और एम से राइपूर ले जाने की तैयारी चल रही थी दूर्ग सीमेच और डॉक्टर गंभीर सिंग ठाकुर ने मौत की पुष्टी कर दी है महीं कोड़ा गाउं जिले में भी ब्लैक फंगस का मामलास सामने आया है रंधना गाउं के ग्रामीर में ब्लैक फंगस के लक्षाओं दिखें है राइपूर के नीजी अस्पताल में भरती कराया गया है सीमेच और डॉक्टर टीयार कुवार ने पुष्टी की है इदर धंदरी जिले में भी ब्लैक फंगस का पहला मामलास सामने आया है ब्लैक फंगस के मरीज को राइपूर एम से डेफर किया गया है डास्क रिपोर्ट समयने